Hello everyone, welcome to all in Master Cadre English classes. जैसे कि आप जानते हो कि हमारा अभी टॉपिक इंडियन राइटिंग इंग्लिश का ही चल रहा है, तो आज हम उसी को ही कंटिन्यू करेंगे। So let's move on the next author. अब तक हम सेवन्थ राइटर कर चुके हैं और ये हमारा एट्थ राइटर है ए के रामानुजन। तो उनका जो नेम है ए के रामानुजन, तो आपको एग्ज़ाम में मोस्टली उनके नेम की फुल फॉर्म पूछ ली जाती है, ए के की फुल फॉर्म। तो इसकी फुल फॉर्म है अट्टीपट्टी कृष्ण स्वामी रामानुजन। उनका फुल नेम है अट्टीपट्टी कृष्ण स्वामी रामानुजन। और he called himself the hyphen in Indo American. वो अपने आप को इंडो अमेरिकन के बीच में जो हाइफन है वो मानते थे, क्योंकि वो अपने आप को इंडिया एंड अमेरिका दोनों से इन्फ्लुएंस्ड मानते थे। Because his life and values had been shaped by his Indian heritage. Indian थे तो जो लाइफ एंड वैल्यू सिस्टम था वो इंडियन था, और स्किल्स जो थी उनकी, जो लिखने का तरीका था उन्होंने सीखा, यहाँ से उनको इंस्पिरेशन मिली थी राइटर बनने के लिए। एकेडमिक रिगर्स एजुकेशन थी जो, that was enriched by his American education, वो उनकी अमेरिका में हुई थी। और जो पोइट बनने का स्किल, जो उनका स्टाइल था उन्होंने अडॉप्ट किया वो अमेरिका से किया था, तो इसलिए वो अपने आप को हाइफन बोला करते थे। All right, value and shape जो थी वो इंडियन थी और जो स्किल्स उन्होंने सीखे थे वो अमेरिकन थे। तो उनके अगर हम अवार्ड्स की बात करें तो उन्होंने 1999 में साहित्य अकेडमी अवार्ड जीता उनकी एंथोलॉजी के लिए, कलेक्टेड पोइम्स के लिए उनकी, जो कि 1995 में पब्लिश हुई थी ये उनकी कलेक्टेड पोइम्स, और उनको 1999 में इसके लिए साहित्य अकेडमी अवार्ड दिया गया। और ये कलेक्टेड पोइम कौन-कौन से थे? द स्टर्डेंस, जो कि अबाउट लॉर्ड विष्णु के बारे में थी, relations, second sight, the black hen. तो नेक्स्ट हम देखते हैं, उन्होंने एक नोवेल संस्कारा ट्रांसलेट किया था 1976 में, Samskara a rite for a dead man. ये नोवेल था जो कि originally written by U R Ananthamurthy in Kannada. उन्होंने सिर्फ ट्रांसलेट किया था, बट ये ओरिजिनली लिखा किनके द्वारा गया था? You are अनंत मूर्ति के द्वारा। तो नेक्स्ट हम देख लेते हैं उनकी पोइम्स। तो फर्स्ट पोइम थी उनकी द इंटीरियर लैंडस्केप, जो कि 1967 में पब्लिश हुई। सेकंड है स्पीकिंग ऑफ शिवा, जो कि 1973 में पब्लिश हुई।
नेक्स्ट पोइम है hymns for the drawing in 1981। Next poems of love and war 1985। When God is customer 1994। Second sight. तो ये थे उनके कुछ पोइम्स। नेक्स्ट हम आते हैं उनके एसेस पे, जो कि नॉन फिक्शनल वर्क भी जिनको हम बोल देते हैं। तो उनका फर्स्ट एसे था 300 रामायणा। अब देखिए title is sound somewhat strange. आप कहोगे हमने तो एक ही रामायण का नाम सुना है, then how comes these 300 Ramayanas. तो टाइटल की वजह से it was a controversial work. It mean to say that book के नेम को लेकर ही बहुत सारे इश्यूज क्रिएट हुए, that how is it possible, we just know about one Ramayana since ages. हम तो सदियों से एक ही रामायण के बारे में सुनते आ रहे हैं, तो फिर ये 300 रामायणास कहाँ से आ गए? तो हम देखते हैं इसका जो फुल नेम है 5 examples and 3 thoughts on translation, और ये 1986 में पब्लिश की गई थी। तो 5 examples and 3 thoughts on translation means यहाँ पे उन्होंने अलग-अलग बुक्स में पर्सपेक्टिव दिखाए हैं कि रामायण जो है उसको सभी अपने अपने पर्सपेक्टिव से रीड करते हैं। अब हर जगह पर राम का नाम जो है उसको हर बुक में यूज़ किया गया है, ये नहीं कि ओनली रामायण में ही उसका नाम यूज़ किया गया है, गुरु ग्रंथ साहिब में भी यूज़ किया गया है। तो राइटर ने ये दिखाने की कोशिश करी है अपने इस ऐसे में कि रामायण जो है उसको पढ़ने के नज़रिए रीडर्स के जो हैं लाइक ट्रेडिशनल, स्पिरिचुअल, जैसे कि बहुत ही भक्ति भाव वाले लोग हैं, तो उनको सब, उनके सबके अलग-अलग नज़रिए हैं रामायण को पढ़ने में। तो बेसिकली यहाँ उन्होंने 5 एग्जाम्पल्स ज़रूर दिए हैं कि एक जो पर्सपेक्टिव जैसे कि वाल्मीकि जी का जो सबसे ज़्यादा पढ़ी जाती है, एक कंबन का, तो ऐसे उन्होंने अलग-अलग एग्जाम्पल्स दी हैं अपने इस 300 रामायणा ऐसे में। एंड जो ए के रामानुजन थे वो कई सारी लैंग्वेजेस में लिखा करते थे, तो उनकी जो कॉमन लैंग्वेजेस थी जिनमें वो लिखते थे that was English, Kannada, Tamil and Telugu, Telugu and Sanskrit. तो इस तरह से ये भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है एग्ज़ाम में कि जो राइटर्स थे वो और किन किन लैंग्वेजेस में लिखा करते थे, तो इन सबको आप याद रखें। तो नेक्स्ट जो उनका ऐसे था, is there Indian way of thinking.
एंड uh, उनका थर्ड ऐसे था फोक टेल्स फ्रॉम इंडिया, जो कि 1991 में पब्लिश हुआ और ये उनकी लास्ट बुक थी। और एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट कोट है रामानुजन से रिलेटेड, जो कि पूछ ली जाती है कि ये कोट किस राइटर ने दी थी, तो you can learn this also. तो ये कोट है, no not only prophets walk on water, written by Ramanujan. तो चलिए नेक्स्ट हम मूव ऑन करते हैं नाइन्थ राइटर की ओर, जो कि है अनीता देसाई। उनका जो बर्थ नेम था, उनके जो बर्थ के टाइम उनका नेम रखा गया वो था अनीता मजूमदार, और उनकी बर्थ डेट थी twenty fourth June nineteen thirty seven. And she has been professor of humanities at the Massachusetts Institute of Technology and she was shortlisted thrice for the Booker Prize. तीन बार उनका नाम आया बुकर प्राइज़ की अवार्ड लिस्ट में, बट अनफॉर्चुनेटली कह लीजिए या she was unlucky that she couldn't win it. तो किन किन किताबों के लिए उनको शॉर्टलिस्ट किया गया था? That is Fire on the Mountain, Fasting Feasting, In Custody. तो इन थ्री बुक्स के लिए तीन बार उनका बुकर प्राइज़ लिस्ट में नेम आया, बट अनफॉर्चुनेटली वो इसको विन नहीं कर सकी। बट उनकी जो बुक थी फायर ऑन द माउंटेन, उसके लिए उनको अवार्ड दिया गया साहित्य अकेडमी अवार्ड 1978 में। तो देखिए ये बुक जो उनकी थी फायर ऑन द माउंटेन, इसको बुकर प्राइज़ के लिए भी शॉर्ट लिस्टेड किया गया, but unfortunately she couldn't win it. तो डेफिनेटली ये उनका एक अच्छा वर्क होगा, that's why she won award Sahitya Akademi award in 1978 for for Fire on Mountain. तो सेकंड उनको अवार्ड मिला British Guardian award for the novel Village by the Sea. तो विलेज बाय द सी उनका एक नॉवल था जिनके लिए उनको ब्रिटिश गार्डियन अवार्ड दिया गया। तो नेक्स्ट हम उनके नॉवेल्स की बात करते हैं, तो उनका जो फर्स्ट नॉवल था वो था क्राई द पीकॉक, जो कि 1963 में पब्लिश किया गया। तो इसकी जो मेन करैक्टर थी वो थी Maya, and she played a psychic character. उसने एक साइको रोल प्ले किया है and she murder her own husband, वो अपने ही हस्बैंड का मर्डर कर देती है। नॉलेजेबल है वो, पर वो साइको है।
That's why she keeps on quotes from Bhagavad Gita. वो भगवत गीता में से जो कोट्स हैं उनकी एग्जाम्पल्स देती रहती है। तो नेक्स्ट उनका वर्क है the clear light of the day, जो कि 1980 में पब्लिश हुआ और ये उनका एक ऑटोबायोग्राफिकल वर्क है। और थर्ड है उनका इन कस्टडी, जो कि 1984 में पब्लिश हुआ और ये उनका जो वर्क है, ये जो उनका नोवेल है, इसको भी बुकर प्राइज़ के लिए शॉर्ट लिस्टेड किया गया था पहले। And this novel also turned into a movie by Ismail Merchant. Ismail Merchant के द्वारा इस पर एक मूवी भी बनाई गई थी। And movie won the award President of Indian Gold Award. इस मूवी को अवार्ड मिला था President of India Gold Award. तो नेक्स्ट उनका नॉवल है फास्टिंग फीस्टिंग, 1999 में पब्लिश हुआ। This novel was also shortlisted for the Booker Prize that I have already told you before. And next novel है द जिग जैग वे, 2004 में हुआ पब्लिश। नेक्स्ट है द आर्टिस्ट ऑफ डिसअपियरेंस 2011 में। Next Diamond Dust and Other Stories in 2000। Journey to Ithaca, Games at Twilight, Cat on a Houseboat, Where Shall We Go This Summer, The Peacock Garden, Bye Bye Blackbird and Voice in the City. And the novel with existentialist philosophy, जो नोबल उनका एग्जिस्टेंशियलिस्ट फिलोसफी पे बेस्ड था वो था फायर ऑन द माउंटेन, और जो फिलोसफी जो है वो कर्कगार्ड के द्वारा दी गई है। And we will come to this philosophy when we will do our literary term. And एक इम्पॉर्टेंट कोट जो उनके novel Where Shall We Go This Summer में से ली गई है वो है, If one opts for life, one must compromise with life like Sita. तो ये एक इम्पॉर्टेंट कोट है, आपने इसको भी याद रखना है। तो नेक्स्ट राइटर जो हमारा लास्ट राइटर है उसके बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। Thanks to all, please subscribe my channel.